नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में वेदांता स्टॉक को डिस्कस करेंगे। वेदांता में मल्टीपल न्यूज ट्रेंड हो रहे हैं, तो वन बाय वन सभी न्यूज को समझिए। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे। पर्सनली मेरे व्यूज वेदांता को लेकर के काफी स्ट्रांग है और मुझे ऐसा लगता है कि ये stock next one two three month में लगभग लगभग जो है 130 प्लस तक के, सॉरी थ्री फोर्टी प्लस तक के लेवल्स दिख सकता है। आखिर मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, इसके मेरे पास एक वैलिड रीजन है। रीजन ये है कि 1 billion block deal alert, Anil Agarwal led Vedanta in talks with Rajeev Jain GQG partner for potential stake sale. और ये जीक्यूजी राजीव जैन कौन है, इसको आप अच्छी तरीके से जानते होंगे। जब हिंडनबर्ग ने एलिगेशन लगाया था अडानी इंटरप्राइजेज नहीं अडानी ग्रुप पे, तो अडानी इंटरप्राइजेज में, अडानी पोर्ट्स में, अडानी पावर जैसे स्टॉक्स में राजीव जी ने लगभग लगभग थ्री फोर मंथ्स में हंड्रेड परसेंट तक के गेन बनाए। तब से थोड़ा इनका क्रेज बाजार में चल रहा है और इनके नाम मात्र से मुझे लगता है कि अगर ऐसा होता है तो टेक्निकल ट्रेंड काफी स्ट्रांग दिख सकता है। इसके अलावे एक दूसरी खबर क्या रही, सुप्रीम कोर्ट ने एक सर्कुलर निकाला जहां कहा है कि जो तमिलनाडु के अंदर जो कॉपर प्लांट है वो कई सालों से बंद था, उसको रीस्टार्ट कराया जा रहा है। और ये रीस्टार्ट किसके द्वारा हो रहा है, अनिल अग्रवाल के वेदांता के द्वारा। यहां देखेंगे Supreme Court proposes committee to explore possibility to restart Tuticorin copper smelter unit. Supreme Court observe the national interest can't be overlooked. जो राष्ट्र की जो हित है उसको हम अलग नहीं कर सकते हैं। आ, उसके अलावे Supreme Court observe nation should not less than the Tamil Nadu state, not lose the Tamil Nadu assets. ये तो कॉमन बातें कही गई हैं। इसके अलावे देखेंगे तो आज स्टॉक में लगभग लगभग 10 करोड़, जो कि वर्थ ऑफ टोटल 2.475% इक्विटी होता है, जो कि काफी बड़ा नंबर है। इसके ब्लॉक डील होते दिखे हैं। ये सभी न्यूज इंडिकेशन है इस बात का कि पोटेंशियली स्टॉक एक बड़े अपसाइड के तरफ जा सकता है। बायर जो है one crore forty four lakh, seller only forty thousand forty lakh, मतलब बायर और सेलर के बीच में काफी बड़ा गैप दिख रहा है, यानी धीरे धीरे इस माल को जो है वो उठाया जा रहा है। इसके अलावे 56% की डिलीवरी गई। और इस समय चार्ट को देखें, मैं इसको डेली टाइम फ्रेम नहीं वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट करूंगा ताकि आपके व्यूज को थोड़ा इजीली आपको समझ में आए। इस समय देखेंगे तो क्या समझ में आ रहा है, ये समझ में आ रहा है कि स्टॉक जो है इस समय एक हायर हाई हायर लो के ट्रेंड को फॉलो कर रहा है। यहां मैं इसको अगर ब्लैक करता हूं ताकि आप समझ पाए, यहां इसने एक बेस बनाया, हायर हाई हायर लो, यहां से सप्लाई आ रहा है, लेकिन एक बार इस लेवल को ब्रेकआउट करा तो ट्रेंड काफी बड़ा दिखेगा। तो मुझे लगता है कि इस स्टॉक में जो ये वाला लेवल है ये वाला 250 के नीचे के एसएल को लेकर के बना जा सकता है फॉर टारगेट ऑफ 340 और 400। पहला टारगेट जो आप देख रहे हैं वो टारगेट तो ये वाला ही आएगा 340 वाला, और दूसरा टारगेट जो है वो 400 वाला, ये वाला टारगेट देखेंगे यहां से लगभग 400 टू 440 तक के लेवल्स दिख सकते हैं। आरएसआई 60 के आसपास का है और मुझे लगता है कि ट्रेंड काफी स्ट्रांग है और अपर साइड ये परफॉर्म करते।